जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कर्ण का चरित्र चित्रण कैसे लिखें। ये हर साल एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है। ये 120% मतलब आएगा ही आएगा, हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। और वीडियो के लास्ट में आप लोगों को बताऊंगा कि ये किस किस जिले में आता है। ये क्लास टेंथ में और क्लास ट्वेल्थ में दोनों में आता ही आता है। क्लास टेंथ में पूछा जाता है कि कर्ण जो खंड काव्य होता है उसमें होता है, और क्लास ट्वेल्थ में ये रसमृत खंड काव्य में आता है कर्ण का चरित्र चित्रण कैसे लिखें। तो आज के वीडियो में यही बताऊंगा किस प्रकार से आपको लिखना है प्रश्न, इसका उत्तर किस प्रकार से लिखना है, एकदम सरल तरीके से बताऊंगा आप लोगों को। केवल वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। तो सबसे पहले देखते हैं क्लास टेंथ में इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है। जा होगा बारहवां का प्रश्न नंबर बारहवां मतलब आखिरी होगा, और जा होगा तो पूछा जाएगा कर्ण खंड काव्य के नायक का चरित्र चित्रण कीजिए। दो दो प्रश्न होंगे, उनमें से आपको एक करना होगा और ये हर साल आता ही आता है। और अगला है क्लास ट्वेल्थ में पूछा जाएगा प्रश्न नंबर सातवां होगा और तीसरे नंबर पर होगा कि रसमृत खंड काव्य के नायक का चरित्र चित्रण कीजिए या कर्ण का चरित्र चित्रण लिखिए। इस प्रकार से पूछा जाता है। दोनों में सेम होता है लेकिन मतलब जिले वाइज बटा होता है, बस आपको इसी प्रकार से लिखना है। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग ऐसे सपोज करो कि जैसे प्रश्न नंबर बारहवां का जा है तो ऐसे उत्तर नंबर बारहवां का जा ऐसे लिखेंगे। जब मैं जिस प्रकार से बता रहा हूँ आप लोगों को ऐसे ही लिखना सेम। तो आप लोग लिखेंगे श्री केदारनाथ मिश्र द्वारा रचित कर्ण नामक खंड काव्य का नायक महाभारत का अजेय योद्धा कर्ण है। इस खंड काव्य इस खंड में कर्ण के जन्म से लेकर मृत्यु तक की घटनाएं का वर्णन है। इसके चरित्र की विशेषताएं इस प्रकार से हैं। आप लोगों को इस प्रकार से इतना लिखना है। उसके बाद में अब आपको केवल ये हेडिंग याद करना है और आप लोग वीडियो जहां तक देखे होंगे, महाभारत देखे होंगे, तो आप लोग अच्छी तरीके से कर्ण का चरित्र चित्रण लिख सकते हैं। केवल हेडिंग आप लोगों को ध्यान रखना है बस, और कुछ नहीं करना। तो पहली हेडिंग आपको डालना है अद्वितीय तेजवान। इसमें क्या लिखना है, कर्ण सूर्य पुत्र है अतः स्वभावतः तेजस्वी है, उसका कमल मुख राजकुमारों की शोभा का हरण करने वाला है। मतलब कर कर्ण जो है वो सूर्यपुत्र है, मतलब वो सूर्य का पुत्र है, अतः वह स्वभावतः तेजस्वी है और उसका जो कमल समान मुख है वो राजकुमारों की शोभा का हरण कर लेने वाला है। मतलब राजकुमारों की शोभा की तरह इसका मुख दिखता है और उसी तरह है, क्योंकि ये कुंती पुत्र कर्ण था इसलिए ये राजकुमारों की तरह दिखता था। आपको इस प्रकार से लिखना है। अब अगला हेडिंग डालना है आपको स्नेह और ममता का भूखा। जो कर्ण था वो स्नेह और ममता का भूखा था। कर्ण जीवन भर अपनी माता, भाई और गुरुजनों का स्नेह ना पा सका। उनसे उसे केवल लांछन और तिरस्कार मिला। उसका हृदय सदा माँ की ममता पाने को तरसता रहा। इस प्रकार से स्नेह और ममता का भूखा में आपको लिखना है। और अगली हेडिंग लिखना है आपको, अद्वितीय दानी। कर्ण अपनी दानवीरता के लिए प्रसिद्ध था। उसने अपने कवच कुंडल दान कर दिए। जो कर्ण था वो अपनी वीरता, दानवीरता के लिए प्रसिद्ध था। उसने जो उनके अर्जुन के पिता इंद्र कहे जाते हैं, उनको वो अर्जुन के पिता ब्राह्मण का वेश करके आते हैं और उन्हें उनसे कवच और कुंडल दान में ले लेते हैं और इसलिए वो अद्वितीय दानी था। अब आगे लिखना है आपको, हेडिंग डालना है, विवेक और कृतज्ञ। कृष्ण ने पांडवों का पक्ष लेने को कहा। उसने उपकार मित्र दुर्योधन से छल कपट करना उचित नहीं समझा, इसलिए वो विवेक और कृतज्ञ। ये आपको चार हेडिंग आपको लिखना ही लिखना है, याद करना है। उसके बाद में आपको लिखना है, ये मेन बहुत ही मेन होता है। उपयुक्त विवेचन में स्पष्ट होता है कि कर्ण महाभारत के वीरों का सिरमौर है, फिर भी उसे अपमान, तिरस्कार और छल कपट का शिकार होना पड़ा। आपको ये आखिरी में जरूर लिखना है, एग्जामिनर यही देखेगा और हेडिंग देखेगा बस, और कुछ नहीं देखेगा।
अब चलो देखते हैं कि ये कौन कौन से ज़िले में कर्ण खंड काव्य आता है। तो यहाँ पर है अलीगढ़, पहला है अलीगढ़, ये क्लास टेंथ वालों के लिए है, ट्वेल्थ वालों के लिए नहीं है। वो आप लोग विद्या या क्वेश्चन पेपर में देख लें अच्छी तरीके से। ये केवल क्लास टेंथ वालों के लिए, इसमें अलीगढ़, जौनपुर, बलिया, हमीरपुर, एटा, इन सभी ज़िलों के लिए आधारित है। अलीगढ़, जौनपुर, बलिया और हमीरपुर के लिए ये और एटा के लिए है क्लास टेंथ वालों के लिए, लेकिन ट्वेल्थ वाले देख लें विद्या में।